हलो फ्रेंड्स वल्कम टो मैं चैनल जीओ जीओ जीओन आप सभी का मेरे चैनल जीओ जीओन पर हार्दिक स्वागत है पुर्शों के बाई नाग पर तिलके होने का क्या मतलब होता है जी हाँ आज का वीडियो बहुत ही खास है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें दोस्तों शरीर पर पाये जाने वाले काले निशान जिसको कि हम तिल भी कहते हैं हमारे भविश्च्य और चर्ट्र के बारे में बहुत कुछ पताते हैं सामद्रिक शास्त्र में इन तिलों का अपना एक खास महत्व माना जाता है खास कर यदि ये तिल किसी के नाक पर हो तो कहने ही क्या दोस्तों इस शास्त्र में महिना और पुर्षो के सर्ट पर पाये जाने वाले तिलों का अलग-अलग वणन किया गया है आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पुर्षो की नाक पर तिल के होने का मतलब बताऊंगी तो यह जानते हैं कि यदि किसी पुर्ष के नाक पर तिल पाये जाता है तो इसका क्या मतलब होता है दोस्तों सामद्रिक शास्त्र के नूसार यदि किसी पुर्ष के नाक के बाएं भाग पर तिल पाये जाता है तो यह अत्यांति सोभागी सूचक माना जाता है एसा माना जाता है कि ऐसे पुरुष बुद्धिमान और मिहिंती होते हैं, साथी साथ इनके अंदर गजब की रचनात्मत चमता पाई जाती है, क्योंकि इन्हें कुछ न कुछ नया सीखने का शौक होता है, जिसकी वड़े से समाज में कुछ न कुछ नया अवश्य करते हैं, जाता है यदि ये कोई नौकरी करते हैं तो उसमें इन्हें उच्छपद की प्राप्ति होती है और यदि ये वापार करते हैं तो उसमें भी इनको तरक्की अवश्य मिलती है दोस्तों जिस भी किसी पुरुष्ट के नाक के बाएं भाग पर तिल पाया जाता है ये कभी-कभी मतलबी भी देखे जा सकते हैं क्योंकि इन्हें अच्छे से पता होता है कि सामने वाले से अपना काम कैसे निकलवाया जाए परंतु ऐसे व्यक्ति हस्मुक्प्रवर्थ के होते हैं जिसकी वज़स ये सामने वाले का मन मोह लेते हैं दोस्तों ये तो हो गई शास्त्रों से समन्दित बाते आए जानते हैं विज्ञान के नुसार हमारे शरर पर तिलों के होने का क्या मतलब होता है विज्ञान के नुसार शरर पर तिलों का पाया जाना तो चाकि अत्वृद्धिका सूचक माना जाता है इसके अलावा मेलिन नामक तत्यों के एक ही जगह एकत्रित हो जाने के कारण ये तिल हमें हमारे शरुर पर दिखलाई पड़ते हैं, कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मानताएं मानी जाती हैं, विज्ञान की माने तो शरुर पर तिलों का पाया जाना तो चाकि अत्यवरिद्धिका सूचक या मेलिन नामक तत्यों के एकत्रित हो जाने की वज़े से होता है, परंत्यदी शास्त्रों की माने, खास थोर पर शामद्रिक सास्त्र की, तो सामद्रिक सास्त्र के अनुसार, शरीर पर पाया जाने वाला तिल, अपने आप में कई गूर रह से चिपाए हुए है जो व्यक्ति के भविष्च और चत के बारे में बहुत कुछ बतलाता है दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगली वीडियो में मैं आप सभी को शरुर के अन्य भागों पर तिल होने का मतलब बताऊंगी आशा करती हूँ कि आज की दी गए सभी जा करना ना भूलें धन्यवाद